क्या आप भी त्यारी कर रहे हैं UPPCS 2021-22 की और प्रैक्टिस करना चाते हैं GS के क्वेशन्स तो बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर जहां पर हम आप से डिसकस करेंगे GS के क्वेशन्स और आज से हमारे चैनल पर एक नई सीरीज GS for UPPCS 2021-22 शुरू की जारी है और ये उस सीरीज का पहला वीडियो होने वाला है और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल आइकन को प्रेस करके All पर सेट कर दीजेगा और वीडियो को लाइक शेर करना मत भूलेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहले कोशन को पहले कोशन है मैच दा फॉलोइंग टाइप है एक साइड आपको दिया गए अभ्यारण की नाम दूसरे साइड है राज आपको मैच करना है कि कौन सा भ्यारण किस राज में है पहला देखिए क्या दिया है राय मोना राश्ट्री उदान उसके सामने कौन सा राज का नाम है राजिस्थान दूसरा कूनू राश्ट्री उद्यान उसके सामने कौन सा राज का नाम है असम तो देखे आप अपना अंसर गैस कर लिजे उससे पहले आप एक नजर options की और भी देख लिजे तो आपको ये options दिये गए हैं स्क्रीन पे option A, 231, option B, 321, option C, 213, option D, इन में से कोई नहीं तो देखे पहले एक option तो पहले ही cancel हो गया, option D, इन में से कोई नहीं ऐसा होई नहीं सकता कि इन में से कोई नहीं हो, ठीक है अब देखे आप अपना अंसर गैस कर लिजे, फिरम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा I hope अब तक आपने अपना अंसर गैस कर लिए होगा, तो इसका correct answer option A, 231 231 कैसे, देखे राइमोना राश्ट्री उद्यान, ये कहां का है, तो ये है असम का कूनो राश्ट्री उद्यान, देखे कूनो राश्ट्री उद्यान, ये कहां का है, तो ये है मद्धिप्रदेश का तो ये कहां का है तो ये है राजस्थान का तो ये थे correct answers एक बार फिर से चली एक बार revise करते हैं question को जब मैं आपके लिए question दो बार पढ़ती हूँ options दो बार पढ़ती हूँ तो आप भी मेरे साथ पढ़ा करिए ऐसे क्या होगा कि चीजें आपके दिमाग में बैठती चली कि और साथी साथ आपको learn होती जाएगी जिसे आपको exam में काफी जादा useful होगी वो चीजें ठीक देखें राय मोना राश्चियुदान कहां पे है तो ये है असम में कुनु राश्चियुदान कहां पे है ये है मद्धि प्रदेश में रामघड विषदारी वन जीव अभ्यारन तो ये कहां पे है ये है राजस्थान में इस्तेत है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोशिंस को देखते हैं उससे पहले एक नोट दिया गया है उसको भी एक पर पढ़ लीजे कहां पे है अभी उपर आमने डिसकस के ये है ये है राजस्थान में ठीक और ये भारत का 52 रिजर्फ होगा ठीक है' तो रामगड विश्यदारी वन जीव अब्यालन फिफ्टी टू नंबर प्याता है लेकिन अगर राजिस्तान में बात की जाए तो यह चौथे नंबर प्याता है ठीक इसे याद कर लीजेगा और आगे बढ़ते हैं देखते हैं अगले कोश्टन को तो देखिए कोश्टन नंबर टू कौन सा है कोश्टन नंबर टू स्टेटमेंट वाले कोश्टन से इबर पढ़ते हैं उससे पहले सबसे ज्यादा इंपॉर्टन चीज़ यह है उसको आपको कोश्टन को वर्ड बाय वर्ड पढ़ना है कोई भी वर्ड स्किप मत करीगा मैं कि कोश्टन कि वर्ड इसे कहले हैं कि अइसा कोश्टन गलत निम्न में से कौन सा कथन सहीं नई है कि ज़्यादा इंफेसिस करिए वो जान बुच के आप से ऐसे question पूछते हैं ताकि आप नहीं है को skip कर दिजो और question आपको आता हुआ पिए आप गलत कर देंगे तो इसलिए जो नहीं है उसको जो आप question पढ़ें तब उस पे एक circle mark कर लिया करिए ताकि आपको याद रहे कि question पूछा गया कि statement कौन सा सही नहीं है ठीक देखे statement क्या दिया गया है कि भारत की सबसे बड़ी आदर भूमी पश्चिम बंगाल की सुन्दरवन आदर भूमी है ये था statement 1 statement 2 क्या दिया कि रेडू का आदर भूमी हमाचर परदेश में इस्थित भारत की सबसे छोटी आदर भूमी है ठीक देखे option 3 क्या दिया है statement 3 सुन्दरवन आदर भूमी 26 आदर भूमी है ठीक अब आपने statement 3 देख लिए वीडियो को pause करके आप अपना answer guess कर लीजे ठीक फिर हम देखते इसका correct answer क्या होगा तो देखे options आपको दिये गए हैं screen पे option A 1 और 2 option B केवल 3 option C केवल 2 option D इन में से कोई नहीं तो देखे option D तो ऐसे ही कर दिया कि इन में से कोई नहीं ठीक 3 यह जो है statement 3 यह वाला statement सही नहीं है ठीक यह वाला statement सही नहीं है क्योंकि सुंदरवन आदरभूमी वो 26th नंबर की नहीं है वो 27th की है ठीक 27th नंबर के आदरभूमी है बाकि उपर के दोनो statement आपके सही है ठीक है और यह वाला statement जो था वो सही नहीं है इसलिए यह correct answer है और साथ साथ आप यह statement याद रख लिजेगा कि आदर भूमी पश्चिम बंगाल की जो सुन्दर बन आदर भूमी है भारत की सबसे बड़ी आदर भूमी है और रेणु का आदर भूमी हिमाचल प्रदेश में इस्तित है जो कि भारत की सबसे छोटी आदर भूमी है ठी याद कर ल भूमी है देखते हैं नेक्स्ट को क्या पूछा गया आप से फफून की कोशिका भित्ती फंगल सेल वॉल निम लिखित में से किस्से बनी होती है तो देखें इससे कोशिन में क्या पूछा गया कि फफून की फंगल सेल वॉल जो कि सेल वॉल होती है फफून की वो किस्से बनी होती है, इन्हीं में से कोई एक correct answer जिससे आपको guess करना है, तो आप अपना answer guess कर लिजे, फिर हम देखते हैं, इसका correct answer क्या होगा, तो देखें इसका correct answer हो, option A, chitin, fungal cell wall, किसकी, फफून की, फफून की fungal cell wall chitin से बनी होती, तो ये question में important है, कई बार पूछा जा चुका ह आगे भी कोई exam में आने की संभावना बनी रहेगी, तो आप इसे जरूर जरूर से याद कर लिजे, और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question को, संयुक्त राष्ट परियावरंड कारिकरम का मुख्याले कहा है, संयुक्त राष्ट परियावरंड कारिकरम, United Nation Environment Program, UNEP, इसमें पूझा गया आप से कि UNEP का मुख्याले कहा है, तो देखिए जो ये organization होते हैं, इनका मुख्याले exam में पूछ लिया जाता है, तो आप exam oriented question, ये सब मतलब direct उठके आने वाले सवाल हैं, तो आप इन्हें बिल्कुल भी miss मत करिएगा, ठीक, इन्हें जरूर से याद कर UNEP सैयुक्त राष्ट परिया वरेंट कारिकरम का मुख्याले नैरोबी में हैं, चलिए देखे देखते हैं अपनी next question को कि परिया वरेंट संरक्षन के लिए green army को किसने आरंब किया, question एक बढ़ान से पढ़िए क्या पूचा गया कि green army, green army को किसने आरंब किया, ये question में पू किया है, आपको चार options दिये गए हैं, इनी में से कोई ये correct answer जिसे आपको guess करना है, तो आप अपना answer guess करिए, फिर हम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा, तो देखें इसका correct answer को option D Australia, Australia ने green army किया है परिया वरेंट संरक्षन के लिए, तो ये question भी important रहेगा, exam perspective से आप इसे भी याद करते चलिएगा, और देखते हैं next question को, नेमलिकित राजाओं में से किसने अकबर के पूर्वतान से इनको संरक्षन दिया था, तो देखें ये question में important होने वाला, आप में से कही लोग medieval history नहीं पढ़ते हैं, बीन पढ़ें उसे चले जाते हैं, ये सोची कि medieval history के question कम आत तो देखें एक question में medieval history का, जो कि काफी जाता important रहने वाला है, नेमलिकित राजाओं में से किसने अकबर से पहले तान सेन को संरक्षन दिया था, तान सेन को पना अकबर से पहले किसने दिया था, संरक्षन, options आपको दिये गए हैं, रीवा, राजा, रामचन सिंग, जै सिद इधिराज, मेवाल के उदय सिंग, या फिल कल्याल सिंग, तो आप अपना answer guess का लिजे, फिर हम देखते हैं, इसका correct answer क्या होगा, तो देखें इसका correct answer को option A, रीवा, राजा, रामचन सिंग, रीवा, राजा, रामचन सिंग, रीवा, राजा, रामचन सिंग, ने अकबर के तान सेन को संरक्षन दिया था, अगर आपको तान सेन का original लाम पता होगा, तो comment section में जरूर हमें comment करके बताईएगा, हमें इंतिजार रहेगा आपकी comment का, चलिए देखें, next question को देखते हैं, निम लिखित स्मारको को काला नुकरम से व्यवस्थित करें, अब देखें, यहा आपको, तो देखें, options देख लेते हैं, राबिया दौरानी का मकबरा, और अंगाबाद महराश्ट, ठीक, option 2 कौन सा, शेर सा सूरी का मकबरा, सासाराम बिहार, option 3, हुमायू का मकबरा, नई दिल्ली, option 4, अटला मस्जित, जानपूर, तो देखें, आपने चारो options पढ़ दि होंगे, आप अपना sequence आप guess कर लीजे, फिर हम options आपको दिखाते हैं, और आप अपना answer guess करीए, तो देखें, ये रहे screen पे आपके options, आप options देख लीजे, अपने answer guess करीए, फिर हम देखते हैं, इसका correct answer क्या होगा, तो देखें, इसका correct answer होगा, option A, 4, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 1, इसका पहले बना था, ठेक, अटला मस्जिद जॉनपूर, ये पहले बना था, उसके बाद बना था, शेर सासूरी का मगबरा, सासाराम बिहार का, उसके बाद बना था, हुमायू का मगबरा, नई दिरली, फिर सबसे last में बना था, राबिया, दौरानी का मगबरा, औरंगाबाद महराश्ट तो देखिए ये सीक्वेंस रहने वाला है इस कोशन काफी जाता इंपॉर्टेंट था और आप इसे जरूर से याद कहलेजेगा अब बढ़ते हैं अगली कोशन के साइट कोशन नमबर एट कोशन नमबर एट में क्या पूछा गया आप से कि मैई दोहजार इकिस मे कंडाली फॉरेस्ट रिजर्व में आस्मानी बिजली गिरने से 18 हातियों के एक जुंड की मित्ति हो गई या कंडाली फॉरेस्ट रिजर्व कहां इस्तित है तो देखे कर आप करेंट फेट से अपडेट रहते होंगों तो ये कोशन हाल ही में सुर्ख्यों में बना हुआ थ कंडाली फॉरेस्ट रिजर्व कहां इस्तित है ठीक और इसमें 18 हातियों के जुंड की मित्ति हो गई थी आस्मानी बिजली गिरने से तो इससे काफी जाता नुकसान भी हुआ था और ये कंडाली फॉरेस्ट रिजर्व है कहां या आप से कॉश्चन में पूछा गया तो द इसमें है जहां पे बिजली गिरने से 18 हातियों के जुंड की मित्तियों हो गई थी मई 2021 की ख़वर है और आपके पेपर में पूछा जा सकता है ये कॉश्चन ठीक आगे बढ़ते हैं देखते हैं नेक्स कॉश्चन को Q9 में आपको match the following दिया गया है जहां पे आपको सूची एक में दिया गया है और सूची 2 में आपको दिया गया है उसका स्थापना दिवस कब-कब ये संस्था स्थापित की रही थी तो देखें option A है UNEP 5 October 1948 option B है IUCN 5 June 1972 WWF 7 April 1948 WHO 29 April 1961 तो देखें आप options पढ़ लीजें वीडियो पॉस करके एक बार फिर अपना answer गैस कर लीजें आपको चार options screen पे देख रहे होंगे इनी में से कोई एक है जो correct answer है जिसका आपको पता लगाना है I hope अप तक आपने अपना answer guess कर लीजेंगा तो देखें इसका correct answer है option A 2143 correct answer है कैसे तो देखें UNEP की स्थापना कब की गई थी? 5 June 1972 पाइव जून 1972 को UNEP की स्थापना की गई थी? IUCN की स्थापना कब की गई थी? IUCN की स्थापना पाच अक्टूबर 1948 में IUCN की स्थापना की गई थी? WWF WWF की स्थापना कप की गई थी WWF की स्थापना की गई थी 29 April 1961 में अब देखिए WHO की स्थापना कप की गई थी WHO की स्थापना की गई थी 7 April 1948 में तो ये question भी अपने आप में important था आपको पता है कैसे question exam में पूछ लिये जाते हैं तो आप इने जरूर जरूर से याज कर लिजेगा और आगे बंदने से पहले एक बार फिर से revise कर लिजे UNEP कब established हुआ था 5 June 1972 IUCN 5 October 1948 WWF 29 April 1961 WHO 7 April 1948 आगे बढ़ते हैं देखते हैं अगले question को question number 10 question number 10 में क्या पूछा गया है मई 2021 में किसके द्वारा Operation Samudr Setu 2 Oxygen आविशक्ताओं की पूर्ती हेतु चलाया गया था तो देखें इस question में किस operation का जिक्र हुआ है इस question में आपसे पूछा गया Operation Samudr Setu 2 Operation Samudr Setu 2 किसके द्वारा चलाया गया था या आपसे पूछा गया है और किस लिए चलाया गया था तो ये Oxygen आविशक्ताओं की पूर्ती हेतु चलाया गया था मई 2021 में तो देखें किसके द्वारा चलाया गया था options है वित्त मंत्राले ग्रह मंत्राले भारती नौ सेना द्वारा या फिर इन में से कोई नहीं तो आप अपना अंसर गैस कर लिजे फिरम देखते हैं correct answer क्या होगा तो देखें इसका correct answer होगा option C भारती नौ सेना द्वारा operation समुद्र सेतु 2 start किया गया था मई 2021 में oxygen आवे सकताओं की पूर्ती हेतु ये question भी important रहेगा आप इसे जरूर से याद कर लिजेगा और आगे बढ़ते हैं देखते हैं next question को question number 11 प्रतम गोल मेट सम्मेलन में हिंदू महासभा के प्रतिनीधी कौन थे दिखें question modern history का है ये question में important रहेगा गोल मेट सम्मेलन से आप से तीनो गोल मेट सम्मेलन में शामिल थे ठीक देखते हैं next को I mean देखते हैं इस question को options क्या क्या दिए गए हैं आपको मुझे जाएकर अमबेटकर या फिर लाला लाजपत रहे तो देखें आप एक बड़ कोशन पढ़ लिजे फिरम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा तो देखें इसका correct answer होगा option A 1, 2 1, 2 का मतलब क्या होगा याँ पे कि मतलब मुझे मुझे और जाएकर ये दोनों ही थे जो कि प्रतम गोल मेट सम्मेलन में हिंदू महासभा के प्रतिनिधी थे कि महासभा के हिंदू महासभा के प्रतम गोल मेट सम्मेलन में कौन थे वो मुझे और कौन थे जाएकर तो देखें आप answer चली देखते हैं next question को question number 12 को रसायन विज्ञान में quantum theory की खोज किसने की थी आप देखें जानते होंगे quantum theory का अपना अलग ही एक important field रहा है science में जो की neglect बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है और आप से पूछा गया के रसायन विज्ञान में quantum theory की खोज किस विज्ञानिक ने की थी options है mostly अफबाव एडर्शन या फिर max plank तो आप अपना answer guess कर लीजए तो देखे इसका correct answer आप guess कर लीजए इसका correct answer होगा option D max plank max plank ने quantum theory खोजी थी आगे बढ़ते हैं अगले question के side question number 13 तो देखे इस question में आप से क्या पूछा गया है कि 2021 में कुल कितने लोगों को पद्म पूरुषकार दिया गया है किस पूरुषकार के बारे में पूछा के पद्म पूरुषकार 2021 में screen पे आपको 4 options दिये गए है 119, 141, 118, 116 तो आप अपना answer guess कर लीजए देखे इसका correct answer का option A 119 लोगों को 2021 में पद्म पूरुषकार दिये गये थे आगे देखते हैं अगले question को 13, 14, 7 तो आप अपना answer guess कर लीजए देखे इसका correct answer का option 7 2021 में कुल 7 लोगों को पद्म विभूषन दिया गया था देखते हैं next question को next question में पूछा गया है 2021 में कितनी महिलाओं को पद्म पूरुषकार दिया गया है तो यहां पे महिलाओं पूछा गया तो कितनी महिलाओं को दिया गया है option 29, 28, 60, 15 तो आप अपना answer guess कर लीजए फिर हम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा तो देखे इसका correct answer का option A 29 महिलाओं को पद्म पूरुषकार दिया गया है 2021 में आगे बढ़ते हैं देखते हैं कोशन को भूरी बाई इनका संबंद मद्य परदेश से है वा किस जन जाती से संबंदित है options आपको दिया गये अगरिया, सहरिया, भील या फिर कोरकू तो आप अपना answer guess कर लीजए फिर हम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा तो देखे हैं इसका correct answer होगा option C, भील भूरी बाई भूरी बाई कहां कि मलब कि किस जन जाती से संबंदित है तो वो भील जन जाती से संबंदित है भूरी बाई ठीक और ये कहां किस से हैं तो ये मद्य परदेश से हैं और ये भूरी बाई भील जन जाती से संबंदित है देखते हैं next question को P. Anitia का सम्मंद किस खेल से है जिनने पद मुष्री 2021 से सम्मानित किया गया है किनकी बात हो रही है P. Anitia की जिनने पद मुष्री 2021 से सम्मानित किया गया पूछा क्या किया किस खेल से ये सम्मंदित है देखे options में दिये गए हैं बास्केट बॉल परवत रोही पैरा अथलीट टेबल टैनिस तो आप अपना अंसर गेस कर लीजे फिरम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा तो देखें इसका correct answer को option A. बास्केट बॉल P. Anitia को पद मुष्री 2021 से सम्मानित किया गया था बास्केट बॉल खेल में ठेक आगे देखते हैं नेक्स कोशन को कोशन नमबर 18 निम्निराच में से किसकी सबसे लंबी और सबसे छोटी तट रेखा है option से आंदरपरदेश, करनाटक, गुजराथ, गोवा, तमिलनाडू, माराज, माराज या फिर गोवा तो आप अपना अंसर गैस कर लीजे फिरम देखते हैं इसका correct answer क्या होगा तो देखें इसका correct answer है option B, गुजराथ, गोवा ये question काफी जादा repeated question है और ये important भी बन जाता है तो गुजराथ की सबसे लंबी coastal line है और सबसे छोटी coastal line किसकी है सबसे छोटी coastal line है गोवा की और सबसे लंबी coastal line किसकी है तो वो है गुजराथ की तो आप ये answer गिदात कर लीजे का important रहेगा आगे बढ़ते हैं देखते हैं अगले question को question number 19 को सम्विदान की किस अनुछेत में परियावरेंट का संद्रक्षन तदा समवर्धन उपबंध है आपको पता है कि हाल ही में ऐसी कई परियावरेंट से समस्या आई हैं जूज रहे हैं हम लोग तो ये question काफी जादा important होने वाला है और अपकी बार के UPSC के exam में भी परियावरेंट से question काफी जादा पूछे गए हैं अगर आपने analysis क्या होगा question paper का तो देखिए article दिये गए है article 48, article 48A, article 47 या फिर article 47A तो आप अपना answer guess कर लीजे देखिए इसका correct answer होगो option B article 48A में परियावरेंट का संद्रक्षन तदा समवर्धन उपबंध है भारती समविधान में सार्वजनिक वयस्क मता धिकार की विवस्ता किस अनुछेत में उलेखित है options आपको दिये गए है article 325, article 327, article 324, article 326 तो आप अपना answer guess कर लीजे देखिए इसका correct answer होगा option D article 326 में सार्वजनिक वयस्क मता धिकार की विवस्ता का उलेख किया गया तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा ये GS की questions पसंद आये होगे तो आप अब हमारी सीरीज को लाइक करिए और अपना support बनाए रखने के लिए हमसे चुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और bell icon को प्रेस करके all पे set कर दीजे ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हो सबसे पहले उसका notification आप तक पहुँच जाए और वीडियो को like share करना मत भूलिएगा उन सभी aspirants से जो कि UP pieces 2021 को target कर रहे हैं और अपनी तयारी करना चाहरे हैं तो ठीक है मिलते हैं आप से अगले वीडियो में इसी सीरीज के तब तक के लिए अपना ख्याल रखें गुड़ बाई